Hello, good evening. Last video में हमने क्या देखा था, फिर से चलते हैं हम अपना W3Schools के ऊपर SQL and then we will go for MySQL functions. MySQL functions हम कर रहे हैं और इसमें से कौन से MySQL string functions जो हमें हेल्प करते हैं, क्योंकि ये क्या है, बिल्ट इन फंक्शंस है और इतने सारे ऑलरेडी हम कर चुके हैं। ठीक है, कोई भी, कोई भी यूजर पहली बार मेरे वीडियो देख रहा है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप लोगों से रिक्वेस्ट है जितना हो सकता है इस चैनल को शेयर कीजिए। हम बात करते हैं आज इसमें INSERT Function के। INSERT Function चलते हैं। MySQL insert function क्या है, ये एक स्ट्रिंग फंक्शन है, MySQL में यूज होता है। सबसे पहले देखते हैं इसकी डेफिनेशन क्या है। INSERT function inserts a string within a string. पहले से स्ट्रिंग है, उसके अंदर स्ट्रिंग को क्या करना है, INSERT करना है, इनडायरेक्टली उसको रिप्लेस करना है। ठीक है, at a specified location for a certain number of the characters. और क्लियर हो जाएगा अभी एग्जांपल के साथ। सिंटेक्स क्या बोल रहा है, देखो, INSERT लगाना है, parenthesis string one, position number string two. Zone सी स्ट्रिंग के अंदर से हमें रिप्लेस करना है, जिसको मॉडिफाई करना है वो यहां पे लिखी जाएगी। ठीक है, जिस स्ट्रिंग को इस स्ट्रिंग के अंदर घुसाना है, मॉडिफाई करवाना है, वो स्ट्रिंग यहां लिखी जाएगी सबसे लास्ट वाले पैरामीटर के अंदर। ये दूसरा पैरामीटर क्या है, पोजीशन। इस स्ट्रिंग में पहले वो ढूंढेगा पोजीशन, अच्छा इस स्ट्रिंग में पहले से लेके इतने नंबर तक। तीसरा पैरामीटर क्या है, नंबर। ये बताएगा कि इस स्ट्रिंग के अंदर एक पोजीशन है कोई भी, जैसे ये पोजीशन है, इसकी पोजीशन क्या है, इसकी वन। ऐसे ही इस स्ट्रिंग के अंदर पोजीशन इससे लेके और जो ये नंबर स्पेसिफाई किया है उसमें से काउंट कर ले कैरेक्टर, इतने तक ही क्या हमको करना है, रिप्लेस करवानी है। और फिर उसको हटा के पहले ये हटाएगा, उसको फिर INSERT करेगा और जो रिमेनिंग स्ट्रिंग है वो एज it is आ जाएगी। एग्जाम्पल देखते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, ये एग्जाम्पल एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्या दिया है, INSERT W3Schools dot com one से लेके पहला पैरामीटर क्या है, स्ट्रिंग वन, लास्ट पैरामीटर क्या है, स्ट्रिंग टू।
थर्ड पैरामीटर क्या है? नंबर। थर्ड पैरामीटर क्या है? पोजीशन, सॉरी, और हाँ थर्ड <laughs> पैरामीटर कौन सा है? वैल्यू, ठीक है। और सेकंड पैरामीटर कौन सा है? पोजीशन, ठीक है। उसके बाद अब देखो यहां से ही काउंट करना शुरू करेगा। ये स्ट्रिंग क्या होनी है? मॉडिफाई होनी है। इस स्ट्रिंग को इसके अंदर ठूसना है हमें, ठीक है। यहां से काउंट करो एक से लेके नौ तक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एस तक क्या हो गए हमारे? नौ हो गए। उड़ा दे, एक से लेके एस तक उड़ा दे। आगे क्या है? एग्जाम्पल को यहाँ फिक्स कर दो, आगे की जितनी भी ये रिमेनिंग रह गई है वो एज it is रहेगी। एग्जाम्पल डॉट कॉम आना चाहिए। क्या बोला? एक से लेके नौ तक, पहले इसको देख लो, ढूंढो, अच्छा एक से लेके नौ तक, अच्छा रिप्लेस करनी है, ओके। इसको उठा के, इसको उठा के यहाँ रखना है, बस। देखो आ गया example dot com. W three nine characters थे हमारे एक से लेके नौ तक, उसको एग्जाम्पल के साथ रिप्लेस कर दिया है। चलो मेरा दसवां डॉट हटवानी है, दस तक करवा दो, क्या आ जाएगा? डॉट हट जाएगा, एग्जाम्पल कॉम आ गया। जितनी भी लेंथ वहां तक रिप्लेस कर देनी है। अब आगे ये क्या बोल रहा है देखते हैं एक बार। पैरामीटर्स की वैल्यू ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। जिस स्ट्रिंग को मॉडिफाई करना है वो पहले पोजीशन पे, जो पोजीशन वर्ड है कहाँ से शुरुआत करनी है, कहाँ तक ले जाना है, नंबर हो गया, और स्ट्रिंग टू जिसको रिप्लेस करना है, जिसके अंदर INSERT करना है, ठीक है, इसको इसके अंदर INSERT करना है। रिटर्न क्या करता है ये? पोजीशन, अच्छा कुछ एक्सेप्शन केस बना रहे है, ठीक है। देखो if the position is out of the length of the string, length से ही बाहर है, तो क्या करेगा? This function returns the string. अब जाहिर सी बात है लेंथ लगभग ये बताता है, और ये टोटल नौ तो हमने ये काउंट किया था, दस ग्यारह बारह तेरह, मीन्स तेरह की है। अगर मैंने इसको इससे ही बाहर कर दिया, चलो पंद्रह ले लेते हैं, क्या कहेगा ये? देखो लेंथ ही बाहर चला गया, पूरा का पूरा उठा के रिप्लेस कर दिया। एक से लेके पंद्रह तक जो भी है सीधा स्ट्रिंग उसने रिटर्न कर दिया।
If a number is higher than the length of the rest of the string, अब नंबर की बात कर रहा है और मैंने यहाँ पे सॉरी उल्टा बता दिया मैंने, क्या है जो पोजीशन है, पोजीशन अभी हमने यहाँ पे ये पहला पैरामीटर क्या बता रहा है, पहला पैरामीटर पोजीशन बता रहा है, ठीक है, पोजीशन की बात कर रहा है ये वाला। अगर इसमें ही हमने क्या कर दिया, आउट ऑफ the bound कर दिया, ठीक है, पंद्रह थी वो, पंद्रह से ही शुरू कर दिया, ठीक है, ये चलो आगे बीस ले लेते हैं, तो क्या ये रिप्लेस कर पाएगा? वो कहेगा आप नहीं एक्सेप्ट कर रहे तो स्ट्रिंग कैसे कैसे आएगी, पूरे एज it is आ जाएगा ये, और रिप्लेस करने ही नहीं देगा। अच्छा ये ऐसे है, पंद्रह से करना है, मेरी लेंथ तो तेरह है, पंद्रह को वो क्या कहेगा, मुझे नहीं पता कहाँ पे है, तो क्या आ जाएगा, बाकी एज it is string आ जाएगी। क्यों? क्योंकि उसको वो इंडेक्स ही नहीं मिला जहाँ से उसको चेंज करनी थी, ठीक है। और नंबर वाला मैंने अभी आपको बताया, अगर ये नंबर ही मैं ऐसा स्टार्ट करूँ, वन से तो काउंट कर ही रहा है, ठीक है, ये चाहे कितना ही बड़ा हो, वन से स्टार्ट करके इसको लिटाना है, इसको फिक्स करना है, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, ये फिक्स हो जाएगा, डजेंट मैटर, यही बता रहा है इस चीज में। अभी हमने क्या देखा, यहाँ पे INSERT Function देखा है जो कि MySQL का स्ट्रिंग फंक्शन है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।